Hello guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको RAMACHANDRAN PLOT के बारे में एक शॉर्ट वीडियो बनाकर लेके आया हूँ, ठीक है। इसके अंदर हम RAMACHANDRAN PLOT के बारे में सब कुछ डिटेल में पढ़ेंगे और एकदम शॉर्ट वे में पढ़ेंगे, ठीक है, टू द पॉइंट पढ़ेंगे, जिसके अंदर कोई वेस्टेज टाइम का कोई वेस्टेज नहीं होगा, एकदम शॉर्ट में समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले RAMACHANDRAN PLOT के अंदर समझने से पहले हमें कुछ बॉन्ड का एंगल पता होना चाहिए और बॉन्ड का फॉर्मेशन पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हमें पता है कि ट्वेंटी Amino acids होते हैं, ठीक है, और सभी Amino acids के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको हम peptide bond बोलते हैं, ठीक है। अब ये peptide bond बनता किस तरह से है, तो सी टर्मिनल का जो, जो सी टर्मिनल होता है, ठीक है, उसका ओ एच ग्रुप और एन टर्मिनल का या अमीनो ग्रुप का एच ग्रुप, वो दोनों मिलकर वाटर रिलीज़ करते हैं। जब वाटर रिलीज़ होता है तो सी और एन के बीच में एक बॉन्ड फॉर्मेशन होता है जिसको हम peptide bond बोलते हैं। तो सी एन बॉन्ड होता है उसको हम peptide bond बोलते हैं, ठीक है। एक और चीज़ इसमें समझना ज़रूरी है कि जब भी peptide bond बनता है, जब भी जब भी हमारा आ, जो हमारा प्रोटीन स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर अमीनो एसिड का जो स्ट्रक्चर होता है बेसिकली वो एक ट्रांसफॉर्मेशन में होता है, ठीक है, ट्रांसफॉर्म में होता है। मतलब आर ग्रुप यहाँ है नीचे तो दूसरे अमीनो एसिड का आर ग्रुप ऊपर होना चाहिए, तो ही वो जो स्ट्रक्चर होता है वो स्टेबल होता है, ठीक है। ये स्टेबल नहीं है, ये ट्रांसफॉर्म नहीं है, ये सिस फॉर्म है जिसके अंदर आर ग्रुप और दूसरा आर ग्रुप सेम पोजीशन पे है, ठीक है। जनरली ट्रांसफॉर्म में ही देखने को मिलता है। अभी हम देखते हैं कि कुछ एंगल्स के बारे में बात करते हैं जो आ, हमें RAMACHANDRAN PLOT को समझने के लिए आ, काम आएँगे। सबसे पहले जो सी, सी और एन वो दोनों के जो बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो होगा पार्शियल डबल बॉन्ड। कैसे? क्योंकि यहाँ पर सी और ओ के बीच में डबल बॉन्ड है, वो ओ जो है वो ऑक्सीजन नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ पर सी और एन के बीच में पार्शियल डबल बॉन्ड बनेगा। ये जो डबल बॉन्ड होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है as compare to single bond, जिस वजह से जब हम बात करेंगे यहाँ पे ये सी और एन के बीच में यहाँ पर एक peptide bond बना है, पार्शियल डबल बॉन्ड बना है, तो डबल बॉन्ड इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि ये सी ग्रुप और ये एन ग्रुप ये दोनों रोटेट नहीं हो सकते। रोटेट करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड होता है। लेकिन as compare to C alpha and C यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड होता है जिस वजह से यहाँ रोटेशन पॉसिबल होता है। तो सी अल्फा वाला पूरा ग्रुप रोटेट हो सकता है। कितना हो सकता है? मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है उसकी positive 180 degree and negative 180 degree, ठीक है। मतलब कि clockwise 180 degree, anti clockwise 180 degree rotation हो सकता है। सेम यहाँ पर एन और सी अल्फा के बीच में, क्योंकि यहाँ पर भी सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ पर भी रोटेशन पॉसिबल है। कितना? सेम इन दोनों के बीच का एंगल में, इन दोनों में जो रोटेशन पॉसिबल था positive 180 degree and negative 180 degree, यहाँ पर भी सेम था। सी अल्फा और सी के बीच में जो रोटेशन एंगल होता है उसको बोलते हैं साई। इसको याद करने का तरीका है सी सी का बीच में साई बनेगा और बाकी बचा phi, तो सी और एन के बीच में जो बनेगा वो phi बनेगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर हम basically L L amino acid का ज़रूरी देखते हैं क्योंकि वो नेचुरली ऑकरिंग होते हैं और डी टाइप होते हैं वो रेयरली ऑकरिंग होते हैं, ठीक है। अब Beta sheet जो होती है पैरेलल एंड एंटी पैरेलल वो हमारा फर्स्ट QUADRANTS में होती है और हमारा जो लेफ्ट हैंडेड Alpha helix है वो सेकेंड में होती है, राइट हैंडेड है वो थर्ड में और फोर्थ वाला QUADRANT खाली रहता है। अगर हम इसका सिंबल, अगर इसका देखें कि इसमें जो है आ, कौन से टाइप का सिंबल होता है तो फिर यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव होगा, यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव होगा, यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव और यहाँ पर ज़ीरो, कुछ नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर हम डी टाइप का अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसके अंदर हमारा जो यहाँ पर parallel and anti parallel beta sheet थी जो कि फर्स्ट QUADRANT में थी वो स्वैप होके फोर्थ QUADRANT में चली जाएगी और यहाँ पर जो राइट Alpha helix था जो हमारा थर्ड QUADRANT में था वो स्वैप होके लेफ्ट की तरफ चला जाएगा, ठीक है, और लेफ्ट वाला राइट की तरफ आ जाएगा, स्वैप हो जाएगा। जब ये स्वैपिंग होगा, अगर हमें डी टाइप डी आइसोमर का हमें बोलेंगे कि डी अमीनो एसिड आइसोमर का हमें Beta sheets का बताना है सिंबल, ये उसका वैल्यू, तो वो वैल्यू हमारी पॉजिटिव पॉजिटिव में आएगी, आई मीन नेगेटिव पॉजिटिव में आएगी, क्योंकि ये फोर्थ QUADRANT है, ठीक है। फोर्थ QUADRANT में कैसा सिंबल था, नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है, ना कि एल वाला पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, मतलब चेंज हो जाता है। तो हमें ये याद रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी बेसिकली कुछ वैल्यूज़ है जो हमें याद होनी चाहिए। जब लेफ्ट Alpha helix की बात करेंगे तो पॉजिटिव में 47 एंड नेगेटिव पॉजिटिव में 57, ठीक है। ये लेफ्ट Alpha helix है, ये हमारा एल के बेसिस पे चल रहा है, एल अमीनो एसिड, तो वो हमारा पॉजिटिव पॉजिटिव में था, हमने पीछे देख चुका है, ठीक है, हमारा पॉजिटिव पॉजिटिव में है, ठीक है। यहाँ हमारा ये सेकंड QUADRANT के अंदर होता है, ठीक है, सेकंड QUADRANT के अंदर होता है, ये रहा सेकंड QUADRANT, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हमारे पास राइट हेलिक्स है, वो नेगेटिव नेगेटिव में होगा, ठीक है, हमारा थर्ड QUADRANT में। एंटी पैरेलल एंड पैरेलल, इसके अंदर हमें ये देखना है कि पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, वो यहाँ है पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, ये हमने देख लिया पॉजिटिव नेगेटिव। नेक्स्ट हमारे पास है कोलेजन, ठीक है, कोलेजन कभी कभी पूछ लेते हैं तो उसका भी याद रखना ज़रूरी है, नेगेटिव पॉजिटिव है, ठीक है। नेगेटिव पॉजिटिव का मतलब हो गया हमारा नेगेटिव पॉजिटिव मतलब फोर्थ QUADRANT में आएगा, यहाँ पर कोलेजन आएगा, ठीक है। प्रोटीन के स्ट्रक्चर में बीटा और alpha helix, alpha helix and beta sheets ही होती है। कोलेजन का जो स्ट्रक्चर है वो कभी-कभी रेयरली पूछा जाता है, तो उसका भी याद रखने में कोई हमें हर्ज तो है नहीं, तो हमें ये भी कर लेना ज़रूरी है, ठीक है। ये वैल्यूज़ डायरेक्टली पूछ जा, पूछी जाती है, अगर वैल्यूज़ आपको याद ना हो तो ये सिम्बॉल्स याद रखना ज़रूरी है, ठीक है। तो बस ये वीडियो में तो बस इतना ही था, मैंने मोस्ट चीज़ें इसमें कवर कर ली है। अगर आपको इसमें और कोई डाउट होता है तो मुझे पूछ सकते हो। तो इस वीडियो के लिए मैंने स्ट्रेयर और लेनिंजर का यूज़ किया है, मोस्ट ऑफ द पार्ट मैंने स्ट्रेयर ही यूज़ किया है, लेनिंजर, और थोड़ा बहुत मैंने इंटरनेट का भी यूज़ किया है। तो thanks for watching this video, thanks for your attention. और आपको कोई और भी डाउट होता है किसी भी टॉपिक के बारे में तो मुझे कमेंट कर सकते हो, और।
If you are new to my channel and you like this video, then you can subscribe to my channel for more and more videos like this, and make sure to uh, press the bell icon. ठीक है, thanks for watching this video.